हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने YouTube channel learning with N J Views पर। दोस्तों, आज की वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं हमारे भारतीय संविधान का बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक जिसका नाम है उपराष्ट्रपति। इससे पहले के वीडियो में आपको राष्ट्रपति के बारे में बताया गया था, उसी के बाद इसका क्रम आता है उपराष्ट्रपति। भारतीय संविधान में अगर देखें वरीयता क्रम की बात करें तो सबसे पहले हमारे राष्ट्रपति आते हैं, उसके बाद आते हैं उपराष्ट्रपति। तो आज का जो टॉपिक है वो उपराष्ट्रपति के बारे में है। तो चलिए जानते हैं उपराष्ट्रपति की शक्तियाँ, उसके कार्य, कैसे उसका चुनाव होता है, पूरी जानकारी हम आपको इस वीडियो में देने वाले हैं। तो वीडियो को पूरा देखिएगा। सबसे पहले बात करते हैं उपराष्ट्रपति। इसकी बात होती है अनुच्छेद सिक्सटी थ्री, तिरसठ। तो इसको कैसे याद करेंगे, कुछ नहीं करना है आपको। राष्ट्रपति का आपको याद है, राष्ट्रपति का कितना होता है, फिफ्टी टू अनुच्छेद। और इंडिया में ग्यारह नंबर शुभ माना जाता है, इसमें ग्यारह ऐड कर दो आप, कितना हो गया, सिक्सटी थ्री। तो अनुच्छेद सिक्सटी थ्री के अंतर्गत हम किसकी बात करेंगे, उपराष्ट्रपति की। आपको राष्ट्रपति का याद है तो उसमें आप ग्यारह ऐड कर दो तो सिक्सटी थ्री हो जाएंगे। और सिक्सटी थ्री किसका है, वो है हमारे उपराष्ट्रपति। ठीक है, तो इसके पद की बात करते हैं। पद के लिए जो इसकी योग्यता होनी चाहिए वो वैसी ही होनी चाहिए जैसे राष्ट्रपति की होती है, लेकिन इसमें एक हल्का सा चेंज ये होता है कि जो हमारा राष्ट्रपति होता है वो लोकसभा का सदस्य बनने योग्य होता है, और जो आपका उपराष्ट्रपति है वो राज्यसभा का सदस्य बनने की योग्यता रखता हो। ठीक है, तो ये मेन डिफरेंस है। बाकी भारत का नागरिक होना चाहिए, भारत का नागरिक होना चाहिए, पैंतीस वर्ष की आयु पूर्ण कर चुका हो, किसी भी लाभ के पद पर कार्यरत ना हो, और लास्ट है राज्यसभा का सदस्य बनने की योग्यता रखता हो। तो ये सब योग्यता होनी चाहिए इस पद के लिए। इसका कार्यकाल देखते हैं। जो कार्यकाल उपराष्ट्रपति का होता है वो कार्यकाल होता है पद ग्रहण करने से लेके पाँच वर्ष तक की। जब वो पद ग्रहण कर लेगा तब से लेके पाँच वर्ष तक की उसकी कार्यकाल होता है। जो उसका वेतन होता है वो कितना होता है, वेतन होता है चार लाख रुपए। कितना, चार लाख रुपए। जो इसको वेतन मिलता है वो इसके उपराष्ट्रपति पद के लिए नहीं मिलता है, वो जो वेतन मिलता है वो उसको मिलता है राज्यसभा के सभापति के रूप में कार्य करने पर। ठीक है, तो ध्यान रखिएगा कि जिसको वेतन मिलेगा वो राज्यसभा के सभापति के तौर पर कार्य करने पर उसको वेतन मिलता है। तो पहला अनुच्छेद हमारा तिरसठ था, सिक्सटी थ्री, जिसमें पद की बात की गई थी उपराष्ट्रपति की। नेक्स्ट हमारा जो है अनुच्छेद 64, अनुच्छेद 64 के अनुसार क्या है, भारत का उपराष्ट्रपति राज्यसभा का पदेन सभापति होगा। ठीक है, तो क्या होगा, जो 64 में जो बात की गई है, जो भारत का उपराष्ट्रपति होगा वो राज्यसभा का पदेन सभापति होगा। और नेक्स्ट है हमारा अनुच्छेद 65, उसमें क्या बात की गई है, उसमें बोला गया है कार्यवाहक राष्ट्रपति के रूप में कार्य करेगा। कौन? उपराष्ट्रपति। जब राष्ट्रपति अपने पद पर नहीं होगा तब क्या होगा, मान लीजिए किसी कारणवश राष्ट्रपति की मृत्यु हो जाए या अनुपस्थित है या बीमार पड़ जाए या अपने पद पर नहीं है, तो उस दशा में क्या होता है, जो हमारे उपराष्ट्रपति होते हैं वो राष्ट्रपति के तौर पर ही कार्य करेंगे, राष्ट्रपति के कार्यवाहक तरह कार्य करेंगे। किस अनुच्छेद के तहत? अनुच्छेद पैंसठ। किसके तहत? अनुच्छेद पैंसठ। तो तीन अनुच्छेद हो गए, एक हो गया तिरसठ, एक हो गया चौंसठ और एक हो गया पैंसठ। ये तीन इससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसी से बार बार क्वेश्चन जो है रिपीट होते हैं। तो लेकिन जो उपराष्ट्रपति होगा राष्ट्रपति के पद पर जब कार्य करेगा तो मैक्सिमम कितने दिन तक कर सकता है? वो कर सकता है सिक्स मंथ, मैक्सिमम सिक्स मंथ तक कार्य कर सकता है। सिक्स मंथ के अंदर ही चुनाव करा दिया जाता है किसका? राष्ट्रपति का। ठीक है, नेक्स्ट चलिए देखते हैं। उपराष्ट्रपति के निर्वाचन के समय निर्वाचक मंडल के निर्वाचित सदस्यों में बीस प्रस्तावक तथा बीस अनुमोदक सदस्य होने चाहिए। जैसे राष्ट्रपति का चुनाव हुआ था तो उसमें क्या होता था, पचास प्रस्तावक होते थे और पचास अनुमोदक होते थे। उसी तरीके से उपराष्ट्रपति के चुनाव में बीस प्रस्तावक तथा बीस अनुमोदक होंगे। कौन-कौन होगा निर्वाचन मंडल में? कौन-कौन होंगे? बीस प्रस्तावक और बीस अनुमोदक सदस्य होने जरूरी है। ये इसकी जो है इंपॉर्टेंट लाइन है, इसको जो है याद कर लीजिए कि उपराष्ट्रपति के निर्वाचन के समय निर्वाचक मंडल के निर्वाचित सदस्यों में बीस प्रस्तावक तथा बीस अनुमोदक सदस्य होने चाहिए। नहीं तो भाई पैंतीस की आयु भारत में लगभग काफ़ी लोग पूरी कर लेते हैं, उनके पास जो है भारत की नागरिकता भी होती है और जो है लाभ के पद पर भी नहीं हो सकते हैं, और मान लीजिए राज्यसभा का सदस्य बनने की योग्यता भी रखता हो तो ऐसे तो बहुत मिल जाएंगे। लेकिन जो मेन पॉइंट होता है कि प्रस्तावक होने चाहिए, बीस प्रस्तावक बीस अनुमोदक, तभी वो जो है वो राष्ट्र उपराष्ट्रपति के पद के लिए चुनाव के लिए खड़ा होता है। नेक्स्ट है निर्वाचक मंडल। अब भाई निर्वाचक मंडल में कौन-कौन होना चाहिए? जैसे कि हमारे राष्ट्रपति का जब चुनाव होता है तो उसके निर्वाचक मंडल में कौन-कौन होते हैं? राज्यसभा, लोकसभा और विधानसभा और दिल्ली और पुदुचेरी के सदस्य होते हैं। लेकिन इसमें क्या होता है, निर्वा-, इसके निर्वाचन मंडल में, इसके निर्वाचक मंडल में लोकसभा और राज्यसभा दोनों के सदस्य होने चाहिए, निर्वाचित और मनोनीत। ये देखिए इसमें मनोनीत ऐड हुआ है।
राष्ट्रपति के चुनाव के समय में जो मनोनीत सदस्य होते हैं राज्यसभा के, उनको हम ऐड नहीं करते हैं। लेकिन उपराष्ट्रपति के जब चुनाव होता है तो उसमें लोकसभा और राज्यसभा के दोनों सभाओं के सभी सदस्य, वो निर्वाचित सदस्य और मनोनीत सदस्य। मनोनीत सदस्य कितने होते हैं? बारह होते हैं जो राष्ट्रपति राज्यसभा से मनोनीत करता है, वो सदस्य भी इसके निर्वाचक मंडल में भाग भाग लेते हैं। तो आपको ये याद रखना है कि निर्वाचक मंडल में लोकसभा और राज्यसभा के सदस्य होते हैं, जबकि राष्ट्रपति के चुनाव में लोकसभा, राज्यसभा और विधानसभा, उसमें विधान परिषद भाग नहीं लेती है। नेक्स्ट है इसकी प्रणाली क्या है? इसकी प्रणाली वही होगी जो हमारे राष्ट्रपति के चुनाव के लिए होती है। क्या नाम है उसका? निर्वाचन प्रणाली और पद्धति का नाम अनुपातिक प्रतिनिधित्व पद्धति के अनुसार एकल संक्रमणीय मत पद्धति के द्वारा इसका चुनाव होता है। तो ये आपको याद रखना है, अनुपातिक प्रतिनिधित्व पद्धति के अनुसार एकल संक्रमणीय मत पद्धति के द्वारा। ठीक है, तो ये हो गई इसके निर्वाचन की पद्धति। अब नेक्स्ट आता है कि शपथ किसके समक्ष लेता है। तो इस शपथ लेता है राष्ट्रपति के समक्ष। अगर मान लीजिए राष्ट्रपति अनुपस्थित है तो उसके द्वारा नियुक्त किए गए किसी भी सदस्य के के समक्ष ये शपथ लेगा। कौन? उपराष्ट्रपति। और मान लीजिए अगर किसी तरह का चुनाव में विवाद हो जाता है तो उसका निपटारा भी कौन करता है? Supreme court. जैसे राष्ट्रपति के चुनाव में सुप्रीम कोर्ट निपटारा करता है, उसी प्रकार उपराष्ट्रपति के चुनाव में भी सुप्रीम कोर्ट किसी प्रकार के चुनावी विवाद का निपटारा करेगा। तो आपको ये ध्यान रखना है। नेक्स्ट है, उपराष्ट्रपति राज्यसभा का सदस्य नहीं होता है, लेकिन सभापति के रूप में निर्णायक मत देने का अधिकार प्राप्त होता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है, इससे काफ़ी बार क्वेश्चन बनता है, तो इसको ध्यान रखिएगा कि जो उपराष्ट्रपति होता है वो राज्यसभा का अध्यक्ष होता है या सभापति तो होता है, लेकिन उसका सदस्य नहीं होता है। तो आपसे क्वेश्चन में पूछ लेगा, ऐसा कौन सा व्यक्ति है जो राज्यसभा का सदस्य होता, सदस्य नहीं होता है, लेकिन जो है वो राज्यसभा का पदेन सभापति होता है। तो वो एकमात्र कौन है? हमारे उपराष्ट्रपति। वर्तमान में तेरहवें नंबर के राष्ट्रपति कार्य में है, उनका नाम है श्री वेंकैया नायडू जी। तो ये आपको ध्यान रखना है। और क्या बोला है, लेकिन सभापति के रूप में निर्णायक मत देने का अधिकार प्राप्त होता है। भाई सदस्य नहीं है तो वो क्या करेगा, जब वोटिंग होगी राज्यसभा में तो उसमें जो है वो अपना अधिकार, अपना जो मत है वो नहीं देगा, उसको मत देने की शक्ति नहीं होती। लेकिन यहाँ पर भी एक कंडीशन है कि मान लीजिए कि राज्यसभा में फिफ्टी फिफ्टी परसेंट वोट पड़ गए, फिफ्टी परसेंट इधर और फिफ्टी परसेंट इधर पड़ गए, तो भाई बराबर हो गया ना, वोटिंग क्या हो गई, बराबर हो गई।
जब इस तरह की कंडीशन बनती है तब इसके पास एक अधिकार होता है कि वह निर्णायक मत दे, और इसका वन प्लस जो है निर्णायक मत जो है वो या तो इसको दे देगा या तो इसको दे देगा। उस दशा में क्या होगा कि या तो इसकी मेजोरिटी हो जाएगी या तो इसकी मेजोरिटी हो जाएगी। तो उस उस कंडीशन में ये अपना निर्णायक मत देता है। कौन? उपराष्ट्रपति। ये तो आपको पता ही है, इसकी पद की व्याख्या किसमें की गई? अनुच्छेद 63 यानी तिरसठ में। और भारत में उपराष्ट्रपति का प्रावधान कहाँ से लिया गया है? जिस प्रकार राष्ट्रपति का प्रावधान अमेरिका से लिया गया था, उसी प्रकार उपराष्ट्रपति का प्रावधान भी अमेरिका के संविधान से लिया गया है। अब ये हो गए इसके उपराष्ट्रपति। अब उपराष्ट्रपति की मेन है कार्य कैसे करता है, उसकी कार्य कार्य की कंडीशन क्या है, तो उसको अभी मैं जो है समझा देता हूँ। इसको मिटा देते हैं, इसके लिए थोड़ा सा स्पेस सही होगा। अब मान लीजिए हमारे VICE PRESIDENT हैं, तो ये दो तरीके से कार्य करेंगे। पहला किस तरह से, राज्यसभा के सभापति के तौर पर, और दूसरा राष्ट्रपति के तौर पर। तो ये कब करेंगे? ये विशेष परिस्थितियों में करते हैं। कब? जब राष्ट्रपति अनुपस्थित हो, तो उसका कार्यभार कौन संभाल लेता है? हमारे VICE PRESIDENT, हमारे उपराष्ट्रपति। जब राष्ट्रपति मान लीजिए इनकी मृत्यु हो जाए या बीमार हो जाए या किसी भी कोई भी कारण हो सकता है अपने पद पर ना हो, तो उसका जो कार्यभार है वो कौन संभाल लेगा? वो हमारे VICE PRESIDENT संभाल लेंगे। और इनके द्वारा, VICE PRESIDENT के द्वारा जो भी कार्य किए जाएंगे वो इनके ना रहने पर मान्य सब रहते हैं। एक कार्य तो इनका ये हो गया, और ये कार्य तो रेगुलर नहीं होता, ये कभी भी परिस्थितियाँ बनती हैं इस तरह की तब होता है। लेकिन जो रेगुलर होता है वो कार्य होता है वो राज्यसभा के सभापति के तौर पर वो कार्य करते हैं। और इन्हीं पद के लिए उनको क्या मिलता है? वेतन मिलता है। क्या मिलता है? वेतन। किस पद के लिए? राज्यसभा के सभापति के लिए। और ये जब राष्ट्रपति के तौर पर कार्य करेंगे तो भाई जो राष्ट्रपति का वेतन कितना होता है? फाइव लाख, तो वो वेतन इनको मिलेगा। जब ये राज्यसभा के सभापति के रूप में कार्य करेंगे तब क्या मिलेगा? चार लाख, जो इनका वेतन होता है। तो आपको यहाँ पे ये बात को ध्यान रखना है कि वो दो तरीके से कार्य करते हैं, जब राष्ट्रपति अनुपस्थित नहीं होते हैं तब, और एक रेगुलर कब करते हैं? जब वो भाई राज्यसभा के सभापति के तौर पर। ठीक है, नेक्स्ट है हमारा ये उनके कार्य हो गए। अब नेक्स्ट है उनका जो है हटाने की प्रक्रिया या त्यागपत्र। भाई वो त्यागपत्र कैसे देंगे? या तो वो राष्ट्रपति को स्वेच्छा से अपना त्यागपत्र दे देंगे, या किसी प्रकार का संवैधानिक उल्लंघन करते हैं। पहला तो राष्ट्रपति को अपना त्यागपत्र देगा, भाई राष्ट्रपति अपना त्यागपत्र उपराष्ट्रपति को देता है और उपराष्ट्रपति अपना त्यागपत्र किसे देता है? राष्ट्रपति को देता है। ये तो बात यहाँ तक हो गई। अब नेक्स्ट है कि अगर अगर उसको अपने पद से हटना है उपराष्ट्रपति को तो क्या कर सकता है? या तो स्वेच्छा से अपना त्यागपत्र दे सकता है, ठीक है, नहीं तो अगर मान लीजिए वो किसी प्रकार का संवैधानिक उल्लंघन करता है तो उसको हटाने की प्रक्रिया की जाती है। राष्ट्रपति को हटाने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? महाभियोग कहते हैं। अनुच्छेद इकसठ में आपने पढ़ा होगा, लेकिन जो इसकी प्रक्रिया है उसको महाभियोग नहीं कहेंगे। उसके लिए क्या होता है, यदि राष्ट्रपति का पद खाली होता है तो उपराष्ट्रपति उस पद पर कार्य करेगा। उपराष्ट्रपति को राष्ट्रपति के पद पर कार्य करने की अधिकतम अवधि कितनी है? सिक्स माह। ये ध्यान रखिएगा कि वो छः माह तक ही राष्ट्रपति के पद पर कार्य कर सकता है। और ये हटाने की प्रक्रिया, हटाने की प्रक्रिया में क्या है कि उपराष्ट्रपति को हटाने का प्रस्ताव सबसे पहले हम कहाँ करते हैं? राज्यसभा में। अगर मान लीजिए कि राष्ट्रपति को, उपराष्ट्रपति को हटाना है या संवैधानिक उल्लंघन वो करता है तो उसको हटाना है, तो क्या करेंगे सबसे पहले कि जो हमारे उपराष्ट्रपति को हटाने का सबसे पहला जो प्रस्ताव होगा वो राज्यसभा में हम लाते हैं। कहाँ पे लाते हैं? राज्यसभा में। और राज्यसभा से अगर पास होता है तो उसके बाद उसको लोकसभा में भेजा जाता है और लोकसभा के दो तिहाई सदस्यों की मेजोरिटी होनी चाहिए, मेजोरिटी होने से पास होना चाहिए। उसके बाद वो अपने पद से हटाया जाता है। कौन? उपराष्ट्रपति। तो इसको आप जान लीजिए कि सबसे पहले उसे राज्यसभा में उसके खिलाफ प्रस्ताव पारित होगा, राज्यसभा में पास होने के बाद फिर लोकसभा में प्रस्ताव उसका लेके जाया जाएगा। जो लोकसभा का प्रस्ताव होगा वो दो तिहाई मतों से पास होना चाहिए। और इस सब की प्रक्रिया करने से पूर्व उपराष्ट्रपति को चौदह दिन पहले उसको सूचित कर देना चाहिए कि भाई हम आपके खिलाफ प्रस्ताव जो है लाने जा रहे हैं। तो चौदह दिन पूर्व राष्ट्रपति को सूचित कर देना चाहिए किया जाता है ताकि वह जो है स्वेच्छा से अपना त्याग पत्र दे दे। ठीक है, तो ये जो है हमारा एक छोटा सा टॉपिक था उपराष्ट्रपति के ऊपर। इसको आप जो है राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति दोनों को साथ साथ पढ़ेंगे तो आपको काफ़ी हद तक ये क्लियर हो जाएगा। इसमें आपके अनुच्छेद तिरसठ से लेके चौंसठ पैंसठ तक की जो है इम्पॉर्टेंट है। बाकी अगर हम आपको बता दें, अगर एक आधे और अगर लिखना चाहते हैं तो आप लिख सकते हैं कि जैसे कि चुनाव इसका किस अनुच्छेद में होता है चुनाव, और कार्यवाहक के रूप में जब कार्य करता है, ये तो पता ही है आपको, अनुच्छेद पैंसठ के तहत कार्य करता है। और इसका कार्यकाल और नेक्स्ट क्या है, शपथ। चुनाव हो गया हमारा 66 और कार्यवाहक के रूप में जो कार्य करेगा वो अनुच्छेद पैंसठ के तहत, और जो इसका कार्यकाल होगा वो 67 और शपथ लेगा 69 के तहत। ये अनुच्छेद हैं, इनको भी चाहे तो आप एक बार पढ़ सकते हैं कि चुनाव किसके तहत होता है उपराष्ट्रपति का, अनुच्छेद 66 के तहत होता है। कार्यवाहक के रूप में काम करेगा तो अनुच्छेद पैंसठ के तहत करेगा, और जो उसका कार्यकाल होता है वो अनुच्छेद 67 के तहत होता है, और जो शपथ लेता है वो 69 के तहत लेता है। तो ये जो है कुछ उपराष्ट्रपति से रिलेटेड जो है अनुच्छेद हैं। तो बाकी अगर आपको ध्यान रखना है तो ये तीन ज़्यादा पूछता है एग्जाम में, कि अनुच्छेद तिरसठ, चौंसठ और पैंसठ। तिरसठ में क्या है उपराष्ट्रपति, चौंसठ में क्या है कि वो कहाँ पे कार्य करेगा, राज्यसभा के सभापति के तौर पर कार्य करता है। अनुच्छेद पैंसठ राष्ट्रपति के कार्यवाहक की तरह वो कार्य करता है। तो उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आया होगा। इसी प्रकार के वीडियो को हम आप जो है पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो शेयर और लाइक करें।